हेलो फ्रेंड्स, मैं रंजीत GS AAJTAK में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, bpsc post detail के अंतर्गत आज मैं आप लोग को आपूर्ति निरीक्षक अर्थात supply inspector के बारे में पूरे विस्तार से बताने वाला हूं, जो छियासठवीं bpsc में एक नया पोस्ट आया है। आज मैं इस वीडियो में आप लोग को आपूर्ति निरीक्षक के posting, facilities, salary, work profile और promotion के बारे में पूरे विस्तार से बताऊंगा। तो ये वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है, वीडियो को अंत तक देखें। अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं ताकि जो भी मैं वीडियो बनाऊं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं bpsc के इस नए पोस्ट के बारे में, आपूर्ति निरीक्षक के बारे में। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि ये आपूर्ति निरीक्षक का जो पोस्ट है ये पहले BSSC के द्वारा भरी जाती थी, ठीक है, BSSC CGL के द्वारा भरी जाती थी। अब इसे क्या कर दिया गया है, bpsc के द्वारा भरी जा रही है और bpsc में यह पद पहली ही बार आया है छियासठवीं bpsc में। तो अगर हम लोग बात करें आपूर्ति निरीक्षक के पोस्टिंग की, तो आपूर्ति निरीक्षक का जो पद है वो खाद्य एवं उपभोक्ता संरक्षण विभाग के अंतर्गत आता है और आप योगदान वहीं देते हैं, मतलब खाद्य एवं उपभोक्ता संरक्षण विभाग में आप अपना योगदान देते हैं और आपकी नियुक्ति मतलब पोस्टिंग आपका जो होता है वो प्रखंड लेवल पर होता है। मतलब ये एक प्रखंड स्तरीय पद है। और साथ ही दोस्तों मैं ये बता दूं कि ये प्रखंड स्तरीय पद होने के साथ साथ ही एक नॉन गजटेड पद है, ठीक है, नॉन गजटेड पद है और नॉन गजटेड के साथ साथ ये ग्रुप बी का पद माना जाता है, ठीक है, ग्रुप बी के अंतर्गत ये नॉन गजटेड पद है। तो दोस्तों आपको बताते चलें कि मैंने bpsc के सभी पोस्ट के बारे में लगभग पूरे विस्तार से बता दिया है। अब तक मैं 22 पोस्ट के बारे में, 22 पद के बारे में 22 से अधिक वीडियो डाल दिया है, जिसमें एसडीएम से लेकर के और सारे पद जो भी आते हैं उन सभी पदों के बारे में पूरे विस्तार से उसका job profile के बारे में मैंने बताया है। अभी तक आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो आप हमारे प्लेलिस्ट में जाकर bpsc post detail के नाम से एक प्लेलिस्ट होगा, उसे जाकर उन सभी वीडियो को देखिए, ताकि आप जब bpsc मेंस क्वालिफाई कर जाएंगे तो फिर आपको पोस्ट प्रेफरेंस में काफ़ी फ़ायदा होगा और साथ ही आप उन सभी पदों के बारे में विस्तार से जान पाएंगे। तो डेफिनेट रूप से आप इन सभी वीडियो को देखिए। साथ ही मैं एसडीएम के ट्रेनिंग के बारे में भी पूरे विस्तार से बताया है, तो अगर अभी तक आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो देखिए आप एसडीएम के ट्रेनिंग किस तरह से होता है। इससे क्या होगा कि आपको एक अंदर से जुनून जगेगा, आप मतलब एसडीएम पद के लिए आपके अंदर एक नया ऊर्जा प्रदान होगा। तो डेफिनेट रूप से इन सभी पदों के बारे में जानने से आपके अंदर एक नया ऊर्जा और पद को पाने के लिए, लिए एक नया एनर्जी जागृत होगा। तो अब हम लोग बात करते हैं facilities की। तो जहाँ तक facilities की बात है तो आवास की सुविधाएं मिलती है, लेकिन बहुत सारे ऐसे ब्लॉक हैं जहाँ आवास अभी नहीं बने हैं तो वहाँ पे उनको आवास की सुविधा नहीं मिलती है। लेकिन बिजली बिल और फ़ोन बिल ये सभी का भुगतान सरकार के द्वारा किया जाता है। आपको गाड़ी की सुविधा नहीं मिलती है, मतलब गाड़ी आपको प्रदान नहीं किया जाता है। इसके साथ साथ और सारी सुविधाएं जो बिहार सरकार के द्वारा समय समय पर निर्धारित की जाती है वो सभी सुविधाएं आपको प्राप्त होती है। तो मैं आपको बता दूं कि सुविधाओं के मामले में ये पद थोड़ा सा कमज़ोर हो जाता है, लेकिन और सभी मामले में ये पद काफ़ी अच्छा माना जाता है। अब हम आपको job profile की बात करें, work profile की बात करें कि ये करते क्या हैं, तो supply inspector, food supply inspector या खाद्य आपूर्ति निरीक्षक जो हैं, इनका पद जो है वो राज्य सरकार के अधीन खाद्य आपूर्ति एवं उपभोक्ता कल्याण विभाग के अंतर्गत होता है, जो मैंने पहले भी बताया है। supply inspector का पद ग्रुप बी या ग्रुप सी के स्तर का होता है। अब आपको ये बताते चले कि ये पद जो है वो इंस्पेक्टिंग पद है, मतलब निरीक्षक का पद है। आपका काम है निरीक्षण करना, ठीक है, इंस्पेक्शन करना। तो ये इंस्पेक्टिंग पोस्ट है और ये ग्रुप बी का पोस्ट है। supply inspector की नियुक्ति क्षेत्र में विभिन्न सरकारी योजनाओं, जो भी सरकारी योजनाएं चल रही हैं, सरकारी योजनाओं के माध्यम से जो बीपीएल परिवार से हैं, जिनको जो बीपीएल परिवार के लिए योजनाएं बनाई जाती हैं जिसमें मुफ्त में राशन वगैरह दिए जाते हैं, उन सभी योजनाओं का निगरानी करना इन्हीं का काम है। मतलब आप यूं समझ लीजिए कि उपभोक्ता संरक्षण विभाग के द्वारा जो भी सुविधाएं गरीब और कमजोर वर्गों को प्रदान किया जाता है, उन सभी का निरीक्षण करना इनका काम है। और पीडीएस के जो होते हैं पीडीएस, उनका निरीक्षण करना इनका काम है। जिस तो आपको बताते चले कि नागरिकों के लिए राज्य सरकार द्वारा जो भी सब्सिडी या खदानों या अन्य वस्तुओं के विभिन्न प्रकार के जो वस्तुएं प्रदान की जाती हैं, उनके निर्दिष्ट वितरण केंद्रों के माध्यम से जो भी वितरण केंद्र होते हैं, जिसको हम लोग पीडीएस कहते हैं, ठीक है, डीलर के माध्यम से जो भी वितरण किया जाता है वो यही सुनिश्चित करते हैं, ठीक है। नगरीय इलाकों में भी ये अपना वितरण जो होता है, दूर दराज के क्षेत्रों और नगरीय क्षेत्रों में भी अपना वितरण प्रणाली को सार्वजनिक वितरण प्रणाली के माध्यम से सुविधाओं को पहुंचाते हैं। मतलब सार्वजनिक वितरण प्रणाली समझ गए हैं आप, पीडीएस। खदान को सही लाभार्थियों तक पहुंच रहा है या नहीं, ये सुनिश्चित करना भी इन्हीं का जिम्मेदारी है। आकस्मिक निरीक्षण भी करते रहते हैं समय समय पर जाकर, ठीक है, और अनियमितता की स्थिति में आवश्यक कार्रवाई भी करते हैं और इनकी पूरी जिम्मेदारी यही है। तो सार्वजनिक वितरण प्रणाली पीडीएस के माध्यम से जो भी सुविधाएं गरीब और बीपीएल परिवारों को मिलता है उनका निरीक्षण करना और समय-समय पर रिपोर्ट प्रदान करना अपने वरीय अधिकारी को और बिहार सरकार को, ताकि उन पर सही योजनाएं बनाई जा सके।
ठीक है, जैसे आप लोग देखे ही होंगे कि अभी हाल ही में जो राशन कार्ड बन रहा है तो वो सभी राशन कार्ड जो है वो इन्हीं के निगरानी में, इन्हीं के आदेश मतलब इंस्पेक्शन में सभी चीज़ बनाई जा रही है, इन्हीं के निरीक्षण में सभी चीज़ बनाई जा रही है। तो supply inspector की भूमिका सार्वजनिक वितरण प्रणाली के माध्यम से सरकार द्वारा लक्षित लाभार्थी तक योजनाओं के अंतर्गत खाद्यान्नों आदि की पहुंच और अनियमितता के विरुद्ध कार्रवाई से जुड़े सभी कार्यों को निपटाने के संदर्भ में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका होता है इनका। मतलब शॉर्टकट में कहें तो जो भी सार्वजनिक प्रणाली के अंतर्गत लक्षित समूह तक खाद्यान्न और अन्य सुविधाएं पहुंचाई जाती है वो उनकी निगरानी करना इनका जिम्मेदारी है और समय समय पर रिपोर्टिंग करना इनकी जिम्मेदारी है। अब हम लोग सैलरी की बात कर लेते हैं। तो सैलरी अगर बात करें तो इनको लेवल सेवन की सैलरी मिलती है सेवेंथ पे कमीशन के अनुसार, अर्थात छठे पे कमीशन में इन्हें छियालीस सौ ग्रेड पे का ये जॉब है। और अगर ये BSSC एग्जाम ले रही थी उस समय क्या था कि इनका पद जो था वो लेवल सिक्स का मतलब बयालीस सौ ग्रेड पे का था, लेकिन bpsc इसे छियालीस सौ ग्रेड पे में रखा है। सेवन पे कमीशन के अनुसार इनकी बेसिक सैलरी चौवालीस हज़ार नौ सौ हो जाती है। इसके अलावा इनको बहुत सारे अलाउंस होता है, जैसे डीए हो गया, जहां आवास की सुविधा उपलब्ध नहीं है वहां एचआरए भी मिलता है, ट्रैवलिंग अलाउंस मिलता है, मेडिकल अलाउंस मिलता है और सारी सुविधाएं और अलाउंस जो बिहार सरकार निर्धारित करती है वो सभी सुविधाएं इनको मिलती हैं। इस प्रकार से देखा जाए तो इनकी सैलरी लगभग बावन से पचपन हज़ार के आसपास में, पचपन हज़ार के आसपास में इनकी सैलरी हो जाती है। तो सैलरी के मामले में और कार्य के मामले में ये काफ़ी महत्वपूर्ण पद है। जो लोग अगर पब्लिक से जुड़े हुए काम में इंटरेस्ट रखते हैं, ठीक है, जो पब्लिक के काम में इंटरेस्ट रखते हैं, जो अपने माध्यम से लोगों तक सरकारी योजनाओं को पहुंचाने के लिए अगर मतलब तत्पर हैं तो उनके लिए काफ़ी अच्छा जॉब माना जाता है, क्योंकि इनका जॉब जो है वो पब्लिक रिलेटेड है। तो अब चलिए हम लोग जानते हैं promotion के बारे में। तो दोस्तों जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं ये बिहार सप्लाई सर्विस रूल्स 2007 है और इसमें पूरे विस्तार से supply inspector के सर्विस का वर्णन किया गया है। प्रोबेशन प्रोबेशन आवर से लेकर के इनके promotion और साथ साथ सर्विस का फॉर्मेशन किस तरह से है उन सभी के बारे में पूरे विस्तार से इसमें वर्णन किया गया है। सीनियरिटी और कैडर का भी पूरे विस्तार से वर्णन किया गया है। तो आपको बताते चले कि इनका जो प्रोबेशन आवर है, प्रोबेशन पीरियड है वो कितने दिन का होता है। प्रोबेशन पीरियड टू इयर्स का होता है। टू इयर्स का प्रोबेशन पीरियड है। टू इयर्स के बाद आपकी सर्विस कंफर्म हो जाती है। प्रोबेशन के बाद आप डिपार्टमेंटल एग्जामिनेशन देकर भी आगे बढ़ सकते हैं, ठीक है। और इसके बाद आपका ट्रेनिंग भी promotion पीरियड के दौरान ही होता है। और promotion की बात कर ले तो promotion में सबसे पहला जो आपका promotion होता है, supply inspector से आप promotion प्रमोट होकर के बनते हैं मार्केटिंग ऑफिसर, ठीक है। मार्केटिंग ऑफिसर पहला, और ये promotion आपका लगभग आठ से सात से आठ साल या कभी-कभी दस साल भी लग जाता है, तो आठ से दस साल में आपका ये कंफर्म आप मार्केटिंग ऑफिसर बन जाते हैं। मार्केटिंग ऑफिसर के बाद आपका जो दूसरा promotion होता है वो असिस्टेंट डिस्ट्रिक्ट सप्लाई ऑफिसर के रूप में होता है और इसमें आपको लगभग पाँच साल लग जाता है। तो मार्केटिंग ऑफिसर के बाद आप असिस्टेंट डिस्ट्रिक्ट सप्लाई ऑफिसर बनते हैं। असिस्टेंट डिस्ट्रिक्ट सप्लाई ऑफिसर के बाद आपका जो पोस्टिंग होता है वो डिस्ट्रिक्ट सप्लाई ऑफिसर के रूप में होता है। मतलब promotion का काफ़ी अच्छा खासा स्कोप यहाँ देखा जा रहा है। तो district supply inspector, district supply officer के बाद आपका जो promotion हो जाता है वो आगे हम लोग देखेंगे कि इसका आपका डायरेक्टर के रूप में भी promotion होता है। उसके बाद आप डिस्ट्रिक्ट सप्लाई ऑफिसर के बाद डायरेक्टर भी बन जाते हैं और डायरेक्टर बन जाते हैं आप food and food and supply department का, और आप सचिव तक जा सकते हैं। तो मेनली ये promotion आपका चार promotion है, supply inspector से मार्केटिंग ऑफिसर, मार्केटिंग ऑफिसर से असिस्टेंट डिस्ट्रिक्ट सप्लाई ऑफिसर और असिस्टेंट डिस्ट्रिक्ट सप्लाई ऑफिसर से डिस्ट्रिक्ट सप्लाई ऑफिसर। तो promotion का अच्छा खासा स्कोप है, इसलिए promotion के लिहाज से, सैलरी के लिहाज से और work profile के लिहाज से ये पद काफ़ी अच्छा खासा है। जो लोग प्रशासनिक सेवा में अगर नहीं जा पाते हैं, उसके बाद अगर कोई पद चयन करना अगर हो लेवल सेवन में, तो लेवल सेवन के अंतर्गत ये काफ़ी अच्छा पद है। ठीक है दोस्तों, हमें पूरी उम्मीद है कि ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, और साथ ही हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर के और सारे पोस्ट के बारे में आप पूरे विस्तार से जानिए। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।